नमस्कार मित्रों मित्रों आप लोग इस वीडियो में उन निर्भीक और निडर यादाओं के बारे में जानेगें जिनोंने क्रूर निर्दई कंस के सामने अपना हग कहने में चरा भी संकोच नहीं करते थे तो बात उस समय की है जब कंस के सभी मायावी राक्षास भगवान स्री किष्ट को गोकुल में मारने गए और वे एक एक करके किष्ट के द्वारा मारे गए तब कंस बहुत भैभीत हो गया इसके बाद उसने रात्री में ही अपने पिता उग्रसेन सहित सभी मानिंद यादों को बुला कर कुछ इस प्रकार से कहा जिसका वर्रन महाभारत के खिल भाग जिसे हरिबंस पुरान भी कहा जाता है के विश्रू पर्व के अध्याय बाइस में विश्तार पुर्वक मिलता है जिसमें कंस यादों के प्रती कुछ नर्मी का भाव प्रकट करता है क्योंकि क्रिश्ट को किसी भी तरह से धनुषियग्य में बुलवाना था बंधूओं आप लोग सुनें आप समस्त कर्तब्य कर्मों के ग्याता बेदों के परिनिष्ठित बिद्वान न्यायोचित बरताओं में कुशल धर्म अर्थ और काम के प्रवर्तक कर्तब्य पालक जग के लिए देवताओं के समान माननिय महान आचार विचार में दिर्टा पुर्वक इस्थिर रहने वाले परवत के समान अभिचल हैं आप लोग स्री संपन्न हैं तथा स्रेष्ट पूर्षों की चर्चा होते समय आप लोगों के नाम बारंबार लिये जाते हैं आप लोग चाहें तो स्वर्ग लोग पर भी अनुग्रह अर्था तुद्या कर सकते हैं फिर इस भूतल की तो बात ही क्या इस प्रकार से कंसने यादों की वास्तविक प्रसंसा करने के बाद मन में कपट की भावना लिये हुए यादों से बड़े बिनम्र भाव से कहा परन्तु इस समय आप लोगों के होते हुए भी मेरे संकट की ब्रिद्धी हो रही है पता में क्रिश नाम से विख्याज जो यह नंद गोप का बेटा है वह मर्यादा को लाग कर बढ़ने वाले समुद्र की भाति बढ़कर हमारी जड़ काट रहा है नंद के घर में उत्पन हुए उस अद्भुत कर्मा बालक का आस्रय क्या है या मैं नहीं जानता उसे बस में करने का उपाए क्या है इसका भी मुझे पता नहीं तथा उसमें कितना पराकरम है या अब अच्छी तरह से ज्यात नहीं हो सका पता नहीं कौन सा भूत उसके रूप में उत्पन हुआ है वह किसी देवता के संतान है या बात भी मेरे समझ में नहीं आई क्रिष्ट के बारे में और बहुत कुछ कहने के बार, कंस सभा में उपस्थित क्रिष्ट के पिता वासुदेव जी को खरी खोटी सुनाते हुए का वसुदेव तुम इस कुल के काल हो, मैंने अपने बिनास के लिए ही तुम्हें जान बूच कर पाला पोसा है, तभी तो तुम मुझसे अत्यांत बिरोद बढ़ा रहे हो, ओ मूढ और सहिश्रू और सभावता बैर रखने वाले हो, तुमने जो इस यादव कुल की सोचनी अव पूचित ही है, तब बसुदेव जी कंस की असहनी बातों को भी सर जुकाए सहते गए, तब यदुकुल के उन सभी स्रेष्ट पूर्शों ने यदुकुल तिलक बसुदेव पर आक्षेप होता देख, सिग्रही हाथों से अपने अपने कान बंद कर लिए, उन सब को यह नि कंस से तनिक भी भय नहीं था, उन्होंने धैर से अपनी बाणी को विकार रहित रखते हुए, कंस से ओजस्वी स्वर में कहा, बेटा तुमने जो इतनी देर तक भासर देने का कष्ट उठाया है, तुम्हारा या परिश्रम मेरे मत में आदर या प्रसंसा के योगि नहीं है विशेष्ट अपने बंदु बांधों के प्रति ऐसा आक्षेप सर्वता निंदित है, बीर अब इस समय में जो कह रहा हूं उसे ध्यान दे कर सुनो, यदि तुम्हे यादव नहीं हो या अपने को यादव नहीं मानते हो, तो ये यदुबंस ही तुम्हे जबरदस्ती निये बन गया, क्योंकि तुम्हारे समान कुल नासक मूर्ख और अभिवे की बालक इन यादव का सासक है, इसी तरह से वह बीर अंधक वनसी यादव कंस को बहुत कुछ कह गया, तब अंधक की बाते सुनकर कंस की आँखें क्रोज से लाल हो गई, वह उनसे कुछ नहीं बो के सामने भी उस समय यादव निर्भीक और निडर होकर जबाब देते थे, विकट परिस्थितियों में भी उन्हें तलवे चाटने की आदत न तो कभी थी और नहीं कभी होगी, एक सच्चा यदुवंसी गरीबी की मार सहलेगा, कि तुवा अपनी इज्जत और मान के लिए मर मिटेगा, सायद यही कारण है कि कोई यादव कभी अपना धर्म परिवर्तन नहीं किया, तो मित्रों यादव की मान सम्मान वाला यह प्रसंग कैसा लगा अवस्य बताएगा, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार